हेलो फ्रेंग्स मैं शिक्षा आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करती हूँ आज हम सोया बॉल्स बनाएंगे सोया बॉल्स बनाने के लिए एक कप सोया बीन्स लेंगे और इसमें आदा कप गरम पानी डालेंगे अब इसको पंदरा मिनिट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे इससे सोया फूल जाए पंदरा मिनिट हो गई है और देखें सोया भी फूल गया है अब इसको ग्राइड कर लेंगे सोया को प्रेस करके सारा पानी निकाल लेंगे फिर इसको ग्राइड करेंगे ये ग्राइड हो गया है अब इसको बावल में निकाल लेंगे अब इसमें एक बारी कटा हुआ प्यास डालेंगे अब इसमें आधा कप मैदा दो बड़े चमच अरारोट एक चमच दही एक चमच गिसा हुआ अध्रग एक चमच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर दो आधनु सार नामाग और एक चमच करम मसाला डालेंगे और सबको अच्छे से मिला लेंगे अब इसमें नेवू डालेंगे आप नेवू की जगा अबचूर पाउडर भी डाल सकते हैं अब धनिया डालेंगे और दोबारा से सबको मिला लेंगे अगर पेटर आपको थोड़ा सा गीला या पतला लगे तो अब अपने अकॉर्डिंग इसमें थोड़ा सा मैदा और थोड़ा सा अरारोट एड़ कर सकते हैं अब इसकी बॉल्स बना लेंगे अब अपने अकॉर्डिंग छोटी या बड़ी बना सकते हैं हमने पहले ही ओईल को गरफ होने के लिए रख दिया था अब वोल्स को फ्राय कर लेंगे गेस को धीमा ही रखेंगे इसको धीमी गेस पर ही फ्राय होने देंगे इससे बॉल्स अंदर से भी अच्छे से फ्राय हो जाए देखिए फ्राय हो गए है अब इसको निकाल लेंगे मैं अब लेंगे, आर फड़े ख्राय हो तोया बोल्स बनकर तयार है आप इसे केचप या चटनी के साथ नेजॉय कर सकते हैं आप इसे breakfast या evening snack में बना सकते हैं अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आये हो तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले मिलते हैं निक्स वीडियो में